सब कुछ मेरे लिए तेरे बात है सौबातों की एक बात है मैं ना जाऊंगा कभी तुझे छोड़े के ये जान ले हमारा प्रयास है राजस्थान खुशाल बने हर हाथ को रोजगार मिले शोशित और पीरित की आँखों में आसू ना हो गरीब को गौरब मिले किसान को उपज का लाब मिले उर्जा उतपादन में आत्म निर्भर बने नई ओध्योगी की संस्कृती का विकास हो गाउं विकास की योजना गाउं के लोग ही तै करे सडकों का जाल बिछे और लोग साक्षर बने ये सोच थी पूर्फ मुख्य मंतरी अशोग घैलोद की घैलोद ने अपने कारेकाल में अपनी इसी कल्यानकारी सोच के अनुसार कारे किये घैलोद ने गाउं हो या शहर गरीब हो या अमीर सभी के लिए कई योजनाय चलाई वो योजनाय सिर्फ कागजों तक ही सीमित न रहकर आम जनता तक पहुचाई गई घैलोद की इनकल्यानकारी योजनाओं की बदोलत आज वो प्रदेश के एकलोते जननायक जनप्रियनेता है और इस प्रकार फिर राजिस्थान की जनता अपने उसी जन ही तेशी और पूर्ब मुख्यमंत्री को मुख्यमंत्री के पद पर काबिस करना चाहती है